अस्सलाम वालेकुम मैं एडवोकेट नवाब पटेल आपकी खिदमत में सलाम पेश करता हूँ और आप तमाम को इस बात से वाज़ेह कराता हूँ कि आज के वीडियो में हमने police की ताल्लुक़ से चंद मालूमात लेकर आए हैं। हमारे पास हमारे एक क्लाइंट ने शिकायत दर्ज कराई कि उसके भाई का चंद गुंडों ने खून किया और उसके लिए ये ख़ुद भी जो है आई विटनेस है। इसकी आँखों के सामने ये हादसा पेश आया। उन गुंडों ने जो काम अंजाम दिया उसके अंदर जो है तो police की मिली भगत थी। police से मिलकर उन्होंने वो काम अंजाम दिया। इसलिए police ने रात में आठ बजे वाक़या पेश आने के बाद, police जाए मौके पर मौजूद होने के बाद और police खुद दवाखाने में मौजूद होने के बाद police ने दोनों भाइयों को उठाकर दवाखाने में ले जाने के बावजूद सुबह पाँच, दूसरे दिन सुबह पाँच बजे तक के गुनाह नोंद नहीं किया था। उनका क्या मकसद था, उनकी नीयत क्या थी, ये अल्लाह जानता है। लेकिन सब मालूम होने के बावजूद भी police ने गुनाह नोंद नहीं किया। जब वहाँ से घाटी दवाखाने से मरहूम के रिश्तेदार जिसका खून किया गया घाटी दवाखाने police station पहुँचे, उस वक्त उन रिश्तेदारों के जोर देने के बाद police के आला ऑफिसर को फ़ोन करने के बाद वो गुनाह नोंद किया गया। उसके बाद चंद ही मिनट के बाद में काउंटर कंप्लेन ली गई खातियों से, गुनहगारों से, और जो आई विटनेस है उसके ख़िलाफ़ केस दर्ज किया गया। ये किस लिए कि 302 के केस में आई विटनेस नहीं देना, ये दबाव डालने के लिए काम किया गया। police ने खुद जो है उन गुंडों बदमाशों को police station में संरक्षण दिया। ये बात तमाम लोगों ने अपनी आंखों से देखी और वहीं उनको बोले कि ये गुंडे हैं, ये बदमाशी इन्होंने खून किए। उसके बाद उनको वहाँ पर अरेस्ट किया गया और police ने ये शो की गई कि दूसरे दिन सुबह हमने उनको पकड़े।
जबकि police रात में बोलने को लगी, जब ये लोगों ने बोला कि भाई ये जो है तो गुंडा यही है और ये लोगों ने जो है तो उसका खून किए हुए हैं, तो police बोलती है ये तो अभी अकोले से आए। police उनकी तस्दीक कर रही है कि वो अकोले से आए, लेकिन जब लोगों ने जोर दिया उस वक्त उनको वहाँ पे जो तो बिठा के रखे और बाद में अरेस्ट वहीं किए उनको। उसके बाद सीसीटीवी फुटेज की मांग डिमांड की गई, तो police station के सिटी सीसीटीवी की फुटेज तो दिए नहीं, लेकिन फुटेज ही गुल कर दिए, सब मिटा दिए। जब ये बात आला अफसर को बोली गई, अपील की गई, उन्होंने भी देने से इनकार किया। मतलब इसमें कौन कौन शामिल है, ये तहकीकात का मुद्दा है और इसकी तहकीकात होना भी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ऐसे वाक़यात police से मिलकर कोई भी करते रहेगा। अब उस बेचारे के ऊपर जो है 307 का गुना, उसके साथ में जो मुमकिन लोग थे कि जो लोग इनको सपोर्ट करते, जो लोग इनको जो है तो इंसाफ दिलाने के लिए आगे आएंगे, उनको भी जो है तो गुनहगार बनाया गया, जबकि वो जाए मौके पे मौजूद ही नहीं थे। police ने खुद उनका जो है सी सी टी उनका कॉल रिकॉर्डिंग कलेक्ट किया और वो कलेक्ट करने के बाद में चार्जशीट के साथ जोड़ा, वो वहाँ मौजूद नहीं है। police की कार्रवाई में मौजूद नहीं होने का रिपोर्ट जिनका मिला उनको आरोपी बनाया गया। और जो एक गुंडा जिसने यानी मसनूई तौर से अपना सीसीटीवी फुटेज खुद के खर्चे से एक ढाबे पे लगाया और वहाँ अपना रिकॉर्ड बना के लिया और उनको बताया कि मैं वहाँ पे था, कॉल रिकॉर्ड पे था, वहाँ था, तो police ने उसके खिलाफ जो है तो गुना नोंद होने के बाद उसको निकाल दी। इससे साबित होता है कि police उनसे कितनी मिली हुई है। इसलिए जो है तो उस मरहूम के वालिद ने police के ख़िलाफ़, जैसे कि हमने इसके पहले के वीडियो में बतलाया था कि police अगर कभी ज़्यादती करे, जुल्म करे तो उनके ख़िलाफ़ police complaint authority, police तकरार न्यायाधिकरण, इनके पास तकरार करना चाहिए। तो वो उन्होंने सुने हुए थे, फिर उन्होंने हमारे पास में आए, हमने जो है तो उनकी कंप्लेन बनाए और police तकरार प्राधिकरण को दिए, जहाँ भी केस जारी है और आने वाले 12 अगस्त को उसके अंदर पेशी है। इसके बाद हमने जो है तो इस मामले को हाईकोर्ट लेके गया, हाईकोर्ट को बतलाया कि भाई ये सीसीटीवी फुटेज नहीं दे रहे। हाईकोर्ट ने उनको बोला कि इतने इतने दिन में तुमने देना चाहिए, उसके लिए 3 तारीखें उन्होंने बढ़ा के लिए, लेकिन नहीं दिए। नहीं देने पर हाईकोर्ट गुस्सा हुआ और हाईकोर्ट ने जो है तो गुस्सा होने के बाद उनके खिलाफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई करो बोल के आर्डर किया और वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की कार्रवाई भी जारी है।
इस बंदे का बोलना ये था कि भाई हमको इंसाफ मिलना चाहिए, अब हमने क्या करना। उसके लिए हमने उनको रास्ता बतलाए। एक तो police प्राधिकरण, न्याय प्राधिकरण में, police कंप्लेंट प्राधिकरण में शिकायत दर्ज करने का, दूसरा हाई कोर्ट में रीड करने का, तीसरा जो है अभी इसके ऊपर जो तीन सौ सात की कार्रवाई चालू है, इसमें इसको अरेस्ट किया गया था। उसको बेल, उबूरी बेल मिल गई थी, उबूरी जमानत मिल गई थी। उस दौरान police स्टेशन में दो मरतबा जाके उसने बयान दे के आया। police को गुजारिश करने के बाद police ने उसको अरेस्ट नहीं करी। उसके बाद में अदालत में गए, जेएमएफसी कोर्ट को बोले भी इनको जो है तो अरेस्ट करने के लिए उनको बोलो। जेएमएफसी कोर्ट ने police के मुलाजिम को जो अदालत में खिदमत देता बुलाकर बोले कि कल तुम्हारे साहब को जाके बोलो कि इसको अरेस्ट करो और इनको बोले कि तुम वहाँ पर जाओ। ये वहाँ गए, वहाँ जाके उन्होंने उसका बयान लिया लेकिन उसका अरेस्ट नहीं किया। उसके बाद में ये शो कर रहे कि ये फरार है उस वाक़े के टाइम से। उनको ये शो करना था कि भाई ने भाई का खून करके फरार हो गया। लेकिन जब ज़मानत के ऊपर बहस चली और police को ये सब चीज़ें, अदालत को सब चीज़ें बतलाई गई, ज़िला अदालत में हलफनामा दिया गया और ज़िला अदालत की जानिब से ख़ुद दो तीन मरतबा कोशिश की गई कि इसको जो है police ने अरेस्ट करना चाहिए, लेकिन police ने नहीं की। और फिर जो है तो इस ज़मानत को रुकावट पैदा करने के लिए इसे हमको हथियार लेना है, ये मसला डाल दिए। अब जब रिकवरी है तो ज़ाहिर बात है अदालत ज़मानत नहीं देती, उन्हें ही मिलना थी। लेकिन अदालत ने ज़मानत अगर नहीं भी दी ज़मानत, तो अदालत ने अपने ऑब्जर्वेशन में सब चीज़ें लिख दिया कि police ने किस तरह से यहाँ पे जो है तो बदउनवानी की, और उन्होंने साफ लिखे कि police जो है तो आरोपी को बचाने की कोशिश कर रही और police ने अरेस्ट करने के लिए कोई कोशिश नहीं की, कोई एफर्ट नहीं ली, खाली शो कर रहे कि वो फरार है बल्कि, जबकि वो उनके सामने मौजूद है। अब इसके बाद में जो है तो उसके साथ ही साथ ज़िला अदालत ने यह भी लिखा कि इस police ऑफिसर जो डी वाई एस पी है उसके ख़िलाफ़ एस पी ने जो है तो कोशिश कार्रवाई करना चाहिए और इस मामले की तहकीकात दोबारा करना चाहिए। ऐसे हिंट्स जो है तो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट ने उस बेल एप्लीकेशन के आर्डर के अंदर दिया। उसके बाद हमने खुद जो है तो जाके उसको सरेंडर कराए। अदालत के बोलने के बाद में अदालत ने फटकार लगाई उनको, उसके बाद में अरेस्ट हुआ, उसकी अल्लाह के करम से रेगुलर ज़मानत भी हो गई। लेकिन ये जो मामला है इसके अंदर police कैसी मिली हुई है, इसकी तहकीकात करने के लिए अभी हम एक सौ छप्पन तीन के तहत केस दाखिल करके कलम एक सौ छसठ I P C, कलम सी आर पी सी सॉरी सीआरपीसी के कलम एक सौ छप्पन के तहत एप्लीकेशन दाखिल करके आईपीसी के कलम एक सौ सड़सठ और एक सौ छसठ के तहत गुना नोंद करेंगे कि जानबूझ के तकलीफ़ पहुंचाने के लिए इन लोगों ने इस तरह की हरकत की है। जो police प्राधिकरण में केस जारी है, उसमें भी कुछ आरोपी का इजाफा करेंगे जो police डिपार्टमेंट के हैं। और हमारी ये उम्मीद है कि इंशाल्लाह इसके अंदर मरहूम को, मकतूल मकतूल को इंसाफ ज़रूर मिलेगा। जिसका कत्ल किया गया उसको इंसाफ ज़रूर मिलेगा। और उसके भाई का जो नाम गलत तरीके से डाला गया, इंशाल्लाह उसका भी जो है तो इंशाल्लाह उसका भी जो है इंसाफ ज़रूर होगा और दूध का दूध, पानी का पानी होगा, इसी उम्मीद है। इस वीडियो के ज़रिए से हम तमाम अवाम को ये संदेश देना चाहते हैं कि अगर से कभी किसी भी के साथ इस तरह की जुल्म ज़्यादती police की जानिब से हो रही और मुस्लिमीन को मिलकर मजलूमीन के ख़िलाफ़ अगर police कार्रवाई करती है तो आप सीधे से उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई कीजिए, डरने की ज़रूरत नहीं है। उसके लिए आपको एक सौ सत्तानवे में परमिशन लेने की भी ज़रूरत नहीं है, आप डायरेक्ट केस कर सकते हैं। आप पहले उनके आला ऑफिसर को कंप्लेन दो, उन्होंने दखल लिए तो ठीक है, नहीं लिए तो सीधे से जो है तो एक सौ छप्पन तीन में इंक्वायरी कराओ और अदालत से रुजू हो, अदालत में मुकदमा दायर करो। अभी जो है इनकी नौकरियां भी जाती और इनके जो है काले चट्टे भी सामने आते। अगर ऐसा नहीं करेंगे हम तो एक मामले में खामोश बैठेंगे, दूसरे मामले फिर वो करते। इनको पैसे की लालच है और इस लालच के तहत जो है वो मज़लूम जो है उसको तकलीफ़ देते और ज़ालिम जो है उसकी मदद करते। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम जो है इससे फ़ायदा हासिल करेंगे। इसी तरीके से जो है तो ये बात अवाम तक के सब जगह जाना चाहिए, अवाम को मालूम होना चाहिए कैसे ढंग से इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करना बोल के। तो आप इसको शेयर कीजिए, इसको जो है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाइए। इतना कहते हुए खुदा हाफिज़।